नमस्कार, आप देख रहे हैं News18 Bihar Jharkhand और मैं हूं आपके साथ लक्ष्मी। देश का पहला समझाने वाला बुलेटिन देखना शुरू कर चुके हैं आप। खबर तो समझिए, इस आधे घंटे में हम आपको खबर तो दिखाएंगे ही, साथ ही खबरों की पेचीदगी भी सुलझाएंगे। तो वो कौन सी होगी मुख्य खबरें जिस पर होगी हमारी नजर, पहले वो जान लेते हैं। आज की चार बड़ी खबरें देखिए। पहली खबर है चिराग तले अंधेरा आखिर कौन कर रहा है, ये आपको डिटेल में समझाएंगे। इन दिनों chirag paswan चर्चा में क्यों हैं, ये भी आपको आगे बताएंगे। और इसके बाद आपको समझाएंगे चंपाई बार बार आदिवासी हित की बात आखिर क्यों कर रहे हैं। चंपाई सोरेन भी इन दिनों सियासत के लिहाज से बहुत ज्यादा चर्चा में है, वो भी आपको आगे बताएंगे। और इसके बाद असम विधानसभा में 2 घंटे के ब्रेक पर आखिर रोक क्यों लगाया गया है, वो भी आपको बताएंगे। और इसके बाद आपको बताएंगे शैलेंद्र को सम्मान आखिर कब मिलेगा, ये भी आपको डिटेल में बताएंगे। और इसके अलावा भी कई बड़ी खबरें होंगी जिस पर हमारी मुख्य तौर पर नजर रहेगी। आप बस देखते रहिए, खबर तो समझिए। तो RJD ने chirag paswan की पार्टी लोक जनशक्ति पार्टी में टूट की भविष्यवाणी की है। RJD नेताओं ने कहा है कि bjp चिराग की पार्टी के 3 सांसदों को तोड़ने में लगी है। RJD के दावे पर ljp आरवी और bjp की ओर से पलटवार किया गया है। सवाल है कि चिराग तले कौन अंधेरा फैलाने की कोशिश कर रहा है और आखिर क्यों, इस रिपोर्ट में देखिए। क्या फिर से टूटेगी चिराग की पार्टी? बिहार की सियासत में एक बार फिर ये सवाल हिलोरे मार रहा है। इसकी वजह है RJD की ओर से चिराग की लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास में टूट की भविष्यवाणी। RJD की ओर से दावा किया गया है कि bjp चिराग की पार्टी के 3 सांसदों को तोड़ने में लगी है।
रोपे पेड़ बबूल का तो आम कहां से हुई? उनको पता है कि पिछली बार लोक जनशक्ति पार्टी को कई टुकड़ों में तब्दील जिन लोगों ने किया और जो लोग उस भूमिका में सक्रिय थे और वही लोगों को आपने टिकट दिया, तो जो जीत के आए हैं दो महिला एक पुरुष, उनकी स्थिति क्या होगी तो सबको पता है।
चिराग की पार्टी को लेकर RJD की ओर से की गई भविष्यवाणी के बाद बिहार की सियासत में उबाल आ गया है। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के सांसद अरुण भारती ने RJD पर पलटवार किया है। अरुण भारती ने कहा कि RJD भ्रामक खबर फैलाने का काम कर रही है। एनडीए गठबंधन पूरी तरह से एकजुट है, उसे कोई तोड़ नहीं सकता।
हम राजद की इस चाल को उजागर करते हैं और साफ तौर पर कहना चाहते हैं कि हमारा गठबंधन एनडीए के साथ अटूट है और हम मिलकर देश की प्रगति के लिए काम करते रहेंगे।
ljp रामविलास को लेकर RJD के दावे पर bjp के राष्ट्रीय प्रवक्ता शाहनवाज हुसैन ने भी पलटवार किया है। शाहनवाज ने कहा कि RJD अपनी पार्टी पर ध्यान दे, अफवाह फैलाना बंद करें और ये देखें कि उनके पार्टी के लोग छोड़कर आखिर क्यों जा रहे हैं।
RJD अपनी पार्टी की फिक्र करे, chirag paswan के फिक्र में दुबली न हो।
चिराग की पार्टी के सांसदों के साथ साथ bjp ने भी rjd के दावे को बकवास बताया है और rjd नेताओं को भ्रम न फैलाने की नसीहत दी है। वैसे विपक्ष को इस तरह का दावा करने के मौके उन 5 असहमति के बाद मिला जो chirag paswan ने bjp और केंद्र सरकार के फैसले पर जताया था। News18 के लिए पटना से रवि एस नारायण के साथ ब्यूरो रिपोर्ट। Chirag paswan ने अपनी पार्टी में टूट की खबर का खंडन किया है। chirag paswan ने कहा है कि काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती है, जो इस तरह की मंशा पाले हुए हैं वो भ्रम में हैं। साथ ही उन्होंने विपक्ष पर भ्रम फैलाने की साजिश रचने का आरोप लगाया है।
आज की तारीख में जो विपक्ष के द्वारा ये भ्रम फैलाया जा रहा है मेरी पार्टी और सांसदों को लेकर, ये उसी साजिश को हवा देने की सोच है जो 2021 में रची गई थी और जिसकी वजह से इन लोगों को लगा था कि शायद chirag paswan को ये लोग समाप्त कर देंगे, पर ना उस वक्त ये लोग chirag paswan को समाप्त कर पाए। लोग सोचते हैं कि पार्टी में इस तरीके की टूट हो, वो अपनी ख्वाहिशों को पर देने का काम कर रहे हैं। वो ऐसा चाहते हैं कि ऐसा हो, पर किसी की चाहत से कुछ हो ऐसा होता नहीं है। उनकी ख्वाहिश ज़रूर है कि उनको तसल्ली मिलेगी अगर ऐसा हो, पर अफसोस कांट की हांडी बार बार नहीं चढ़ती है, तो इस बार ऐसा कुछ होने वाला नहीं है।
आइए अब जानते हैं कि वो कौन कौन सी 5 असहमति है जिसकी वजह से rjd को चिराग की पार्टी में टूट की भविष्यवाणी करने का मौका मिल गया। ये आपको ग्राफिक्स के जरिए बताना चाहेंगे कि आखिर वो कौन कौन सी बात है। देखिए, पहला है कोटे में कोटा के सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अलग स्टैंड रखा, यानी कि chirag paswan ने जब सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कोटे में कोटा देने की बात सामने आई तो इस पर उन्होंने अलग स्टैंड रखा। और दूसरा, वक्फ बोर्ड बिल को जेपीसी में भेजने की मांग chirag paswan ने रख दी। और तीसरा, लेटरल एंट्री में नियुक्ति के मामले पर केंद्र सरकार को घेरा, इस मामले को लेकर के भी केंद्र सरकार के खिलाफ इन्होंने बोला। और उसके बाद चौथा है, जातीय जनगणना पर भी विपक्ष के सुर में सुर मिलाया chirag paswan ने। और पांचवा है, झारखंड और जम्मू कश्मीर में जम्मू में चुनाव लड़ने का ऐलान chirag paswan ने किया। और ये आपको ये सब इन्होंने जो असहमति जताई है इन मामलों पर, इसको भी आपको आगे समझाते हैं। और देखिए, समझाते हैं ये भी कि चिराग तले अंधेरा आखिर कर कौन रहा है। तो देखिए, बिहार में अगले साल विधानसभा का चुनाव होना है 2025 में। फिलहाल एनडीए की स्थिति बहुत मजबूत है बिहार में, गठबंधन बरकरार रहा अगर तो इंडिया अलायंस को मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है, इंडी गठबंधन को मुश्किल हो सकती है। और यही वजह है कि rjd की ओर से एनडीए में फूट डालने की कोशिश हो रही है। तो rjd नेता चिराग की पार्टी में टूट का दावा कर रहे हैं। rjd नेताओं का यह दावा है कि bjp चिराग की पार्टी को तोड़ना चाहती है, लेकिन एनडीए नेताओं ने rjd के दावे को बकवास बता दिया है और chirag paswan ने भी ये कह दिया है, chirag paswan ने भी अपना स्टैंड बिल्कुल क्लियर कर दिया है और कह दिया है कि उनकी पार्टी पूरी तरह से एकजुट है और वो एनडीए के साथ मजबूती से खड़े हुए हैं।